आज हम लोग डिस्कस करेंगे Coulomb's law in vector form. Coulomb's law in vector form यानी कि सदिश रूप में कूलाम का नियम। तो क्या है ये, इसको बहुत ही हम लोग डिटेल में जानेंगे, ठीक है, और स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है तो आपको लिखना कैसे है उसके बारे में बताते हैं, ठीक है, और बहुत ही ये आसान है, ठीक है। देखिए यहाँ पे पहले क्या करना है कि एक फ्रेम लेना है, जैसा कि दिख रहा है ये एक फ्रेम लिया गया, एक इधर की ओर एक इधर की ओर। इसका ओरिजिन क्या है, ओ है, इसका ओरिजिन क्या है, ओ। अब यहाँ से कूलम का ला नियम लगाने के लिए हमको दो बिंदु आवेश की ज़रूरत होती है। तो ओ से ए पर, ए जो यहाँ पे दिख रहा है ए, ए पे कोई बिंदु आवेश Q1 को रख दिया, बी पे Q2 को रख दिया, और ओ से दूरी कितना ले लिया Q1 का, R1, और ओ से Q2 का दूरी कितना ले लिया R2, जिसको वेक्टर के फॉर्म में दर्शाया गया है क्योंकि vector form में है। अब यहाँ पे देखिए Q1 और Q2 को हमने क्या लिया है, देखिए यहाँ पे सजातीय। तो सजातीय में क्या होता है कि प्रतिकर्षण बल लगता है, मतलब Q1 Q2 पे लगाएगा और Q2 Q1 पे लगाएगा, अपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पे एक दूसरे से दूर जाएगा। तो Q1 पे जो फोर्स लगा है उसका नाम दिए हैं F12, और Q2 पे जो फोर्स लगा है उसका क्या नाम दिए हैं, F21। अब ठीक है, बस ये फिगर पार दीजिए। अब A से B के बीच का जो सेपरेशन है उसको कैसे हम लोग डिनोट किए हैं, R से, ठीक है। तो अब इसका हम लोग नामकरण करेंगे, तो क्या है नामकरण उसको समझिएगा, ठीक है। चलिए देखिए, तो नामकरण क्या है। तो अब जो है यहाँ पे माना कि चित्रानुसार, तो चित्र के अनुसार जो दिख रहा है उसके अनुसार क्या है माना गया कि Q1 तथा Q2 दो सजातीय बिंदु आवेश हैं जिसे क्रमशः A तथा B पर रखा गया है। बस इतना ही करना है, पहले पिक्चर पार देना है और पिक्चर के बारे में कंप्लीट जानकारी लिख देना है पॉइंट टू पॉइंट बना के, जैसे ये दिया हुआ ना पॉइंट टू पॉइंट। तो इससे क्या है कि आपके एक एग्जाम में जो राइटिंग स्किल होगा वो बहुत बेहतर होगा और मार्क्स हंड्रेड परसेंट आएगा। यानी फाइव मार्क्स का क्वेश्चन है तो फाइव में फाइव मार्क्स ही आपको मिलेगा। क्लियर है? तो ये लिख दिए। चलिए पहला इन्फॉर्मेशन तो हो गया किसके किसके बारे में, Q1 और Q2 के दोनों सजातीय हैं और A तथा B पर रखा गया है। क्लियर है? चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट, और नेक्स्ट में क्या है उसको समझिएगा। नेक्स्ट में पॉइंट नंबर है नेक्स्ट में क्या है उसको देखिए। नेक्स्ट में है कि आर वन, आर वन क्या है देखिए, तो यहाँ पे आर वन क्या है, तो क्यू वन का स्थिति सदिश है। क्यू वन का देखिए ये क्यू वन है, है ना, तो ये क्यू वन का स्थिति सदिश है यानी कि पोजीशन वेक्टर है, ठीक है। आर टू क्या है, क्यू टू का स्थिति सदिश है, दिख रहा होगा क्यू टू का स्थिति सदिश है। आर क्या है, देखिए यहाँ पे आर, ये, ये आर क्या है, तो क्यू टू का स्थिति सदिश है किसके रेस्पेक्ट में, क्यू वन के रेस्पेक्ट में। तो आर क्या है, क्यू टू का क्यू वन के सापेक्ष स्थिति सदिश है, ठीक है। अब दूसरा नाम क्या है, देखिए यहाँ पे क्यू वन क्यू टू के बारे में हमने बात कर लिया, आर वन आर टू के बारे में बात कर लिया, आर के बारे में बात कर लिया। अब जो बात बची है वो बात क्या है बची है, वो बात बची है आपका एफ वन टू और एफ टू वन के बारे में, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं कि क्या है ये और क्या हम लोग लिए हैं इसको। तो ये जो लिए हैं तो उसका नाम तो देना पड़ेगा, क्लियर है। चलिए तो इसका क्या नाम पड़ा, तो देखिए यहाँ पे एफ वन टू क्या है, क्यू वन पर क्यू टू के द्वारा लगाया गया बल, और एफ टू वन क्या है, क्यू टू पर क्यू वन के द्वारा लगाया गया बल, क्लियर। जैसा कि देखिए फिगर में आपको दिखेगा, फिगर में यहाँ पे क्या है देखिए एफ वन टू जो है क्यू वन पे बल लग रहा है, किसके कारण, क्यू टू के कारण, इसलिए एफ वन पहला जो है जिस पे लग रहा है और दो जो है जो लगा रहा है, इसी तरह से टू जिस पे लग रहा है, वन जो लगा रहा है, माने एफ टू वन का मतलब दो क्यू टू पे बल लगा रहा है, वन का मतलब कौन लगा रहा है, तो क्यू वन लगा रहा है, क्लियर है। चलिए तो ये हो गया आपका। अब चलते हैं आगे, तो नामकरण हो गया, अब कहानी ख़त्म। अब यहाँ से देखिए नामकरण हो गया, अब यहाँ पे क्या करते हैं उसको समझिएगा। देखिए यहाँ पे चित्र से, चित्र से यहाँ पे फिगर दिख रहा हो, त्रिभुज ओ ए बी में, त्रिभुज ओ ये ए ये और बी ये, यानी इस त्रिभुज की बात किया जा रहा है, ठीक है, इस त्रिभुज की बात किया जा रहा है। त्रिभुज ओ ए बी में क्या होगा, आर वन प्लस आर, देखिए अब इधर से जा रहे हैं तो यहाँ पे ये तीर है ऐसे गया, ठीक है, फिर ऐसे आया, फिर ऐसे रिटर्न आ रहा है, तो ये अपोज कर रहा है, आर टू क्या कर रहा है, इसको रोक रहा है, ठीक है, तो जो रोक रहा है वो रिजल्टेंट हो जाता है, सिंपल। तो आर वन एक ही दिशा में है तो जुट जाएगा, प्लस आर, और ये अपोजिट है तो बराबर में इसका हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा आर वन प्लस आर बराबर आर टू। ये वेक्टर का प्रॉपर्टी है, ठीक है। अगर आप चाहें तो इस तरह का बता सकते हैं कि क्या होगा क्या नहीं होगा। एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, देखिए एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग।
देखिए एक एग्जांपल देख लीजिए, समझ में आ जाएगा बहुत अच्छे से। जैसे ये कोई वेक्टर है, इस तरह का ट्रिंगल बना हुआ है, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है और ये वेक्टर सी है, और ये तीनों मिलके एक त्रिभुज बना रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, तो देखिए हम लोग यहाँ से चलेंगे, तो यहाँ से चलेंगे तो ऐसे गए तो एक ही रास्ता मिल रहा है। अब ये क्या कर रहा है, इसको रोक रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए प्लस वेक्टर बी, तो ए से ए तक चले, फिर बी तक चले, अब यहाँ से ऐसे रिटर्न आएंगे, एक त्रिभुज में जाना होता है, तो बराबर क्या हो जाएगा, सी। अगर ऐसे नहीं तो और समझ लीजिए, एक पूरा राउंड घूम जाइए और पूरा राउंड में सबका योग बराबर जीरो होता है, बशर्ते जो एक ही डायरेक्शन में उसको प्लस लेते हैं और जो उसके विपरीत है उसको माइनस लेते हैं। तो इस डायरेक्शन में अगर चलें तो क्या हो जाएगा, vector A plus vector B, ठीक है, अभी एक ही डायरेक्शन में चल रहे हैं। अब देखिए इसका उल्टा चल रहे हैं, इसको कहाँ से चल रहे थे, तीर के तरफ चल रहे थे, देखिए तीर के तरफ चलते हैं, लेकिन अब इसको तीर से इधर की ओर आ रहे हैं तो उल्टा चल रहे हैं। तो जोड़ प्लस, देखिए इन दोनों को प्लस लिए थे तो इसको क्या लेना पड़ेगा, माइनस, तो माइनस सी बराबर कितना, जीरो हमेशा, क्योंकि जहाँ से चले थे, यहाँ से चले थे और ऐसे गए, ऐसे गए और फिर वापस ऐसे चले आए, तो रिजल्ट क्या आ गया, जीरो, तो इसलिए जीरो। अब यहाँ से भी आप करेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा, सेम यही आएगा, ए प्लस बी बराबर सी। तो यही चीज़ यहाँ पे है, यही कॉन्सेप्ट को यहाँ पे लगाया गया है, ठीक है। देखिए ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे देखिए, इस डायरेक्शन में गए, फिर इधर से गए, तो ये दोनों तीर की ओर है और ये तीर के विपरीत है, तो ये बराबर में आ जाएगा, ठीक है। तो आर वन, ये आर वन प्लस आर बराबर आर टू, तो यहाँ से आर यानी दोनों आवेशों के बीच का जो दूरी जो है उसको vector form में आर बराबर क्या हो जाएगा, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, आर वन इधर चल जाएगा, तो R two minus R one, clear है। चलिए तो यहाँ से इसको और सिंपल में आप लिख सकते हैं, शॉर्ट में अगर बात करें तो यहाँ पे ये हो जाएगा, देखिए आर बराबर R two minus R one, clear है। अब क्या है समझिएगा, आर बराबर यानी कि वेक्टर बराबर सदिश बराबर क्या है, सदिश का परिमाण, ये परिमाण है और ये क्या है, इकाई सदिश, ये क्या है, इकाई सदिश, यानी कि दिशा देता है, ठीक है। तो आर बराबर होता है परिमाण गुना इकाई सदिश। तो यहाँ से इकाई सदिश को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, ऊपर कैप बना के, क्या ये कैप है, ये वाला जो है आपको कैप है, ये ये तो यूनिट वेक्टर आर इकाई सदिश आर बराबर यहाँ से क्या आ गया, वेक्टर आर बटा में ये क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा डिवीजन में भाग में, तो आर का मैग्नीट्यूड। अब आर बराबर कितना यहाँ से लाए हैं, देखिए यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से आर बराबर क्या आया है, तो आर बराबर आया है R two minus R one. अब बटा में आर का मैग्नीट्यूड, तो R two minus R one का मैग्नीट्यूड। तो यहाँ से आर बराबर क्या आ गया, तो यहाँ से आपका आर बराबर आ गया, यूनिट वेक्टर आर बराबर क्या आ गया, तो R two minus R one बटा R two minus R one का मैग्नीट्यूड। तो ये था आपका यूनिट वेक्टर सिर्फ निकालना है, ठीक है। अब क्या करेंगे कि हम लोग चलेंगे आगे और देखेंगे कि क्या करना है। तो हम लोग क्या किए थे, पहला काम किए हैं कि सबका नाम दे दिए, ठीक है, क्यू वन क्यू टू सबका नाम दे दिए। अब यहाँ पे देखिए, समझिएगा, कहता है चूंकि एफ टू वन की दिशा आर यूनिट वेक्टर आर इकाई सदिश आर के अनुदिश है, इसलिए कूलाम के नियमानुसार। तो देखिए तो एफ टू वन की दिशा आर के अनुदिश है कि नहीं, उसको पहले देखते हैं हम लोग। देखिए तो फिगर में ये है ना आपका एफ टू वन ये है, देखिए एफ टू वन ये है, है ना, और यूनिट वेक्टर आर जिधर वेक्टर का डायरेक्शन होता है, देखिए वेक्टर इधर से इधर आर आया है तो यूनिट वेक्टर भी किधर की ओर आएगा, इधर की ओर, तो दोनों का दिशा क्या है, एक समान है, ठीक है, एक ही अनुदिश है। तो यहाँ उसी लिए अब एफ टू वन का हम लोग फार्मूला लिखने जा रहे हैं vector form में coulomb's law के अकॉर्डिंग, क्लियर। चलिए तो क्या है उसको समझिएगा। तो एफ टू वन बराबर क्या होगा, फोर्स बराबर वन बटा four pi epsilon naught Q one Q two बटा में आर स्क्वायर, तो आर का स्क्वायर ये तो हो गया आपका मैग्नीट्यूड और साथ में डायरेक्शन, तो डायरेक्शन किधर की ओर जा रहा था एफ टू वन का, तो यूनिट वेक्टर आर की ओर, क्लियर। तो यहाँ से वन बटा फोर पाई एप्सिलॉन नॉट का वही रख लिख दिए, क्यू वन क्यू टू वही है। आर हम लोग क्या निकाले थे, तो आर बराबर क्या निकाले थे ऊपर में, आर बराबर निकाले थे R two minus R one, ठीक है, R two minus R one. तो यहाँ पे पुट कर दिया R two minus R one. आगे यहाँ पे मैग्नीट्यूड है तो यहाँ पे भी मैग्नीट्यूड होगा, स्क्वायर है तो स्क्वायर रहेगा। चलिए हो गया। अब यूनिट वेक्टर आर का फॉर्मूला निकाले थे, क्या निकाले थे, R two minus R one बटा R two minus R one का मैग्नीट्यूड, तो ये भी निकल गया। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे मैग्नीट्यूड का पावर में दो, यानी कि परिमाण का पावर में दो, और यहाँ पे परिमाण के पावर में कुछ नहीं है, मतलब क्या है, वन है, तो वन। तो अब क्या होगा कि ये दो और एक क्या हो जाएगा, तीन। तो एफ टू वन बराबर क्या हो जाएगा, वन बटा four pi epsilon naught Q one Q two के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं हुआ है, तो R two minus R one के पावर थ्री, ऊपर में क्या बच जाएगा, R two minus R one. ये है आपका समीकरण फर्स्ट। तो यहाँ पे गौर से समझिएगा, अगर एफ टू वन है तो यहाँ पे R two minus R one है और R two minus R one है, क्लियर है, यानी कि दो पहले है तो यहाँ पे दो पहले है, एक बाद में है तो यहाँ पे आर वन बाद में है माइनस के साथ, क्लियर। तो इसी तरह से एफ वन टू बराबर क्या हो जाएगा, तो एफ वन टू बराबर, तो इसी प्रकार इसी प्रकार एफ वन टू बराबर वन बटा four pi epsilon naught Q one Q two Q one Q two बटा में, बस अंतर ये होगा आप यहाँ पे R two minus R one है, यहाँ पे क्या हो जाएगा R one minus R two का whole cube into R one minus R two. Clear. तो ये है, तो यही जो दो समीकरण है, समीकरण फर्स्ट और समीकरण सेकंड, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इन्हीं दो समीकरण को बोला जाता है समीकरण, समीकरण फर्स्ट तथा सेकंड को सदिश रूप में कूलाम्ब का नियम कहा जाता है। क्लियर है। सामान्य रूप में यानी जनरल फॉर्म में इसे निम्न प्रकार से भी लिखा जाता है। कैसे लिखा जाता है उसको समझिएगा। क्लियर है। देखिए तो निम्न प्रकार से कैसे लिखते हैं, वहाँ पे आर वन टू या आर टू वन था, यहाँ पे देखिए एफ बराबर क्या हो जाएगा वन बटा four pi epsilon naught Q one Q two बटा R square unit vector R, जो यहाँ पे वेक्टर होगा उसी का यहाँ पे यूनिट वेक्टर होगा। क्लियर। तो वेक्टर का मैग्नीट्यूड है उसका square into unit vector R, या इसी को हम लोग क्या लिखते हैं, ए बराबर वन बटा four pi epsilon naught Q one Q two बटा में आर क्यू, यानी वेक्टर आर का मैग्नीट्यूड का Q into vector R into vector R. Clear है। तो ये हो गया आपका जनरल फॉर्म। तो ये था आपका Coulomb's law in vector form. क्या है, coulomb's law in vector form. तो क्वेश्चन ज़्यादातर यहाँ से पूछता है, इससे पूछ देगा आपको, सिर्फ बिना एरो का दे देगा तो वहाँ पे बच्चे गलत कर देते हैं, एरो का दे देगा यहाँ पे तो गौर कीजिएगा। अगर यहाँ पे इकाई सदिश है तो यहाँ पे पावर में स्क्वायर रहेगा, अगर ये सदिश है यानी कि कैप वाला नहीं है तो पावर में हमेशा तीन रहेगा, थ्री रहेगा, ये हमेशा याद रखिएगा। ठीक है, चलिए तो ये था आपका Coulomb's law in vector form. अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, और कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करें, या फिर कोई नया टॉपिक आपको डिटेल में जानने हो तो भी कमेंट करें, उस पर डिटेल में वीडियो बनाकर आप तक पहुंचा दिया जाएगा। ठीक है, तब तक के लिए स्टडी करते रहिए। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार और इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ।